बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। ज्योतिष में रत्नों का अपना एक अलग स्थान है। कहते हैं रत्न धारण करने से हमारे जीवन पे गहरा प्रभाव पड़ता है। आज हम इस वीडियो के माध्यम से बता रहे हैं कि गोमेद रत्न के बारे में। ज्योतिष में गोमेद को राहु का रत्न माना गया है। कहते हैं इस रत्न को धारण करने से कई बीमारियों में राहत मिलती है। आइए आपको बता दें कि इस रत्न को धारण करने के फायदे और किन राशियों को कब धारण करना चाहिए। ज्योतिष के अनुसार वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला एवं कुंभ राशि के जातकों के लिए गोमेद रत्न धारण करना शुभ माना जाता है। इसके साथ ही जिन जातकों की कुंडली में राहु पहले घर में, चौथे घर में, पांचवें घर में, नौम और दसवें भाव में हो, उन्हें भी गोमेद रत्न धारण करना लाभप्रद होता है। इसके साथ ही इस बात पर भी ध्यान रखें कि बिना किसी जानकार या किसी ज्योतिषी के आप गोमेद रत्न धारण न करें, अन्यथा हानि पहुंचा सकता है। गोमेद को धारण करने की विधि क्या है? कहते हैं कि गोमेद को शनिवार के दिन स्वाति, आर्द्रा और शतभिका नक्षत्र में धारण करना शुभ रहता है और इसका अच्छा फल भी मिलता है। इस रत्न को चांदी या अष्टधातु की अंगूठी में जड़वा कर धारण करना चाहिए। सबसे पहले गोमेद की अंगूठी को गंगाजल, दूध, शहद के मिश्रित घोल में एक रात के लिए रख दें। इसके बाद ओम रांग राहवे नमः मंत्र का एक माला जप करें और मध्यमा उंगली में धारण करें। गोमेद पहनने के फायदे क्या आप जानते हैं? ज्योतिष में बताया गया है कि राहु की महादशा में गोमेद को पहनना फायदेमंद नहीं हो सकता है। अगर पहनेंगे तो ये ग्रह और मजबूत होकर के हानि पहुंचाएगा। गोमेद को धारण करने से शत्रु पर विजय प्राप्त होती है और मन में सकारात्मक विचार पैदा होते हैं। कहते हैं गोमेद को धारण करने से एकाग्रता बढ़ती है और अनिद्रा की समस्या से मुक्ति मिलती है। यदि प्रोफेशनल्स गोमेद को धारण करते हैं तो उनके सभी अटके हुए प्रोजेक्ट्स पूरे होते हैं। ज्योतिष के अनुसार मंगल पर शनि और राहु केतु की दृष्टि होने से ब्लड प्रेशर, कैंसर जैसी परेशानियां, जैसे घातक बीमारियां होती हैं। अगर किसी का ब्लड कैंसर है तो उसे सुनिया या फिर गोमेद धारण करना चाहिए, उसमें यह रामबाण का काम करेगा और बेहतरी करेगा। अभी तक आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। तब तक के लिए नमस्कार।